नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। जय हिंद, मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए वन लाइनर फॉर्मेट में लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स का निचोड़ इस वीडियो में लेकर आया हूं। पिछले छः महीने के most important current affairs hundred questions आपको इस वीडियो में मिलेंगे। ये वीडियो बहुत ही उम्दा क्वालिटी के क्वेश्चंस से क्रिएट किया गया है, मतलब एग्जाम में करंट अफेयर्स के जो टॉपिक सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं उन्हीं प्रश्नों को इस वीडियो में लिया गया है। तो ये हंड्रेड क्वेश्चंस आपकी लाइफ बना सकते हैं, आप इनको याद कर लीजिए क्योंकि एग्जाम में इससे बाहर नहीं जाएगा। आपका अगर कोई ग्रुप है तो अपने ग्रुपों में भी ज़रूर शेयर करें ये वीडियो, और हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो और भी वीडियोस प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। चलिए अभी हम शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का ये वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय सेना ने वीर नारियों के कल्याण और शिकायत निवारण के लिए किस नाम से सिंगल विंडो सुविधा शुरू की है? तो वीरांगना सेवा केंद्र के नाम से सिंगल विंडो सुविधा सेवा शुरू की है। भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेले का आयोजन किया है? तो भारतीय सेना ने अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है वालोंग मेला, तो राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य सरकार ने India agri business best state award जीता है? तो agri business best state award Haryana राज्य सरकार ने जीता है। किसके द्वारा बेंगलुरु में कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के टर्मिनल टू का उद्घाटन किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा बेंगलुरु के कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के टर्मिनल टू का उद्घाटन किया गया है। किस देश ने मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव के लिए दो दशमलव पाँच अरब डॉलर की प्रतिबद्धता जताई है? तो सऊदी अरब ने मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव के लिए दो दशमलव पाँच अरब डॉलर की प्रतिबद्धता जताई है। किस टेनिस खिलाड़ी ने दो हज़ार बाईस पुरुष एकल पेरिस मास्टर्स खिताब जीता है? तो होलगर रूने ने ये दो हज़ार बाईस का पुरुष एकल पेरिस मास्टर्स खिताब जीता है। पहली बार भारत और आसियान के किन मंत्रियों के बीच सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है? तो भारत और आसियान के रक्षा मंत्रियों के बीच में यह सम्मेलन पहली बार आयोजित हो रहा है। किस राज्य की विधानसभा ने विभिन्न श्रेणियों में दिए जाने वाले कुल आरक्षण को बढ़ाकर सतहत्तर प्रतिशत करने की एक विधेयक पारित किया है? तो विभिन्न श्रेणियों में दिए जाने वाले कुल आरक्षण को बढ़ाकर सतहत्तर प्रतिशत करने से संबंधित विधेयक पारित झारखंड विधानसभा ने किया है। हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा बना है? तो तासीगंग मतदान केंद्र हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बना है। केंद्रीय मंत्री द्वारा एस ई एस I C मातृत्व लाभ के लिए ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो केंद्रीय मंत्री जलवायु परिवर्तन और केंद्रीय कैबिनेट मंत्री भूपेंद्र यादव जी के द्वारा ई एस I C मातृत्व लाभ के लिए ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है। किस बैंक ने micro small medium enterprises M S M E के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लॉन्च किया है? तो कोटक महिंद्रा बैंक ने मर्चेंट वन अकाउंट लॉन्च किया है।
नवी टेक्नोलॉजी के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नवी टेक्नोलॉजी के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में भारतीय क्रिकेटर, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी जी को नियुक्त किया गया है। न्यूजीलैंड के आगामी दौरे के लिए भारतीय क्रिकेट टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यूजीलैंड के आगामी दौरे के लिए भारतीय क्रिकेट टीम का कोच वीवीएस लक्ष्मण को नियुक्त किया गया है। अमेरिकी ट्रेजरी विभाग ने हाल ही में किस देश को अपनी मुद्रा निगरानी सूची से हटाया है? तो अमेरिकी ट्रेजरी विभाग ने भारत को अपनी मुद्रा निगरानी सूची से हटाया है। आईएमएफ किस देश को आर्थिक संकट से निपटने के लिए 4.5 बिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा? तो आईएमएफ बांग्लादेश को 4.5 बिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा। टी ट्वेंटी क्रिकेट वर्ल्ड कप में 1100 रन पूरे करने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो टी ट्वेंटी क्रिकेट कप में 1100 रन पूरे करने वाले विराट कोहली पहले खिलाड़ी बने हैं। किस शहर ने पहली बार नगर पालिका बॉन्ड जारी किया है? तो वाराणसी ने पहली बार नगर पालिका बॉन्ड जारी किया है। जीवन विज्ञान डेटा के लिए भारत का पहला राष्ट्रीय भंडार किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो जीवन विज्ञान डेटा के लिए भारत का पहला राष्ट्रीय भंडार हरियाणा राज्य में लॉन्च किया गया है। अजीत अंजुम और किस पत्रकार को कुलदीप नैयर पत्रकारिता से सम्मानित किया जाएगा? तो आरफा खानम और अजीत अंजुम को ये पत्रकार कुलदीप नैयर पत्रकारिता अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। आधुनिक चुनावी विज्ञान के जनक सर डेविड बटलर की कितनी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो आधुनिक चुनावी विज्ञान के जनक सर डेविड बटलर का 98 इयर्स की एज में निधन हो गया। किस देश के क्रिकेटर स्टीफन माइबर्ग ने संन्यास की घोषणा की है? तो नीदरलैंड के क्रिकेटर हैं स्टीफन माइबर्ग, जिन्होंने संन्यास की घोषणा की है। आईसीसी ने क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में किन तीन खिलाड़ियों को जगह दी है? तो शिवनारायण चंद्रपॉल वेस्टइंडीज से, अब्दुल कादिर पाकिस्तान से और चार्लोट एडवर्ड्स महिला हैं, इन्हें इंग्लैंड से जगह दी गई है ICC cricket hall of fame में। कब से कब तक अंतर्राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सम्मेलन का 18वां संस्करण टेलीमेडिकॉन 2022 आयोजित किया जा रहा है? तो 10 नवंबर से 12 नवंबर 2022 तक ये आयोजित किया जा रहा है। किस देश की सरकार के द्वारा 2027 तक ब्याज मुक्त बैंकिंग प्रणाली लागू की जाएगी? तो पाकिस्तान सरकार के द्वारा 2027 तक ब्याज मुक्त बैंकिंग प्रणाली लागू की जाएगी। कौन सी राज्य सरकार स्टार्टअप को तकनीकी लाइसेंस लागत की प्रतिपूर्ति करेगी? तो केरल राज्य सरकार स्टार्टअप्स को तकनीकी लाइसेंस लागत की प्रतिपूर्ति करेगी। किस मंत्रालय के द्वारा भारत का पहला सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क जारी किया गया है? तो वित्त मंत्रालय के द्वारा भारत का पहला सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क जारी किया गया है। All India rubber industries association का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो रमेश केजरीवाल को all India rubber industries association का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। हाल ही में एडिडास कंपनी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एडिडास कंपनी के सीईओ के रूप में ब्योर्न गुल्डेन को नियुक्त किया गया है।
इंडिया एग्री बिजनेस पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इंडिया एग्री बिजनेस पुरस्कार 2022 से राष्ट्रीय मत्स्यकी विकास बोर्ड को सम्मानित किया गया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना का अनावरण किया है? तो गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जी ने मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना का अनावरण किया है। किस राज्य सरकार के द्वारा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की मेजबानी की जाएगी? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 की मेजबानी की जाएगी। कौन सी एरोस्पेस कंपनी भारत का पहला निजी तौर पर विकसित रॉकेट लॉन्च करेगी? तो स्काई रूट एरोस्पेस भारत का पहला निजी तौर पर विकसित रॉकेट लॉन्च करेगी। किस राज्य के अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ने हाथी दत्तक ग्रहण योजना का अनावरण किया है? तो अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ने हाथी दत्तक ग्रहण योजना का अनावरण जो है तमिलनाडु राज्य में किया गया है। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा transport for all challenges stage two and citizen participation survey 2022 launch किया गया? तो केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। आसियान आर्गन चैंपियनशिप 2022 किस देश में आयोजित की गई है? तो आसियान एयरगन चैंपियनशिप 2022 दक्षिण कोरिया में आयोजित की गई है। Winning the inner ballot battle नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो विनिंग द इनर बैटल पुस्तक शेन वॉटसन क्रिकेटर हैं ऑस्ट्रेलिया के, इनके द्वारा लिखी गई है। किस राज्य सरकार के द्वारा Tokhu Emong world account world count की मेजबानी की जाएगी? तो राज्य सरकार द्वारा तोखू एमोंग वर्ल्ड काउंट की मेजबानी नागालैंड राज्य सरकार द्वारा की जाएगी। किस राज्य सरकार ने पारंपरिक कला को पुनर्जीवित करने के लिए हस्तशिल्प नीति 2022 की शुरुआत की है? तो राजस्थान राज्य सरकार ने हस्तशिल्प नीति 2022 की शुरुआत की है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 के लोगों का अनावरण किया है? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, तो इन्होंने ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 के लोगों का अनावरण किया है। किस मंत्रालय के द्वारा भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण आयोजित किया गया है? तो गृह मंत्रालय के द्वारा भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण आयोजित किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कितनी भाषाओं पर mother tongue survey of India report तैयार की है? तो 576 भाषाओं पर mother tongue survey of India report तैयार की है। सरकार, भारत सरकार ने लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ऋतुराज अवस्थी को लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। देश के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? तो जस्टिस धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ ने देश के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। मैरीलैंड के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में चुने जाने वाली पहली भारतीय अमेरिकी राजनेता कौन है? तो मैरीलैंड के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में चुने जाने वाली पहली भारतीय अमेरिकी राजनेता अरुणा मिलर है। पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत रखने वाला पहला राज्य कौन है? तो केरल पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत रखने वाला पहला राज्य है। विश्व महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 किस देश में आयोजित की जाएगी? तो अपने प्यारे देश भारत में महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 आयोजित की जाएगी।
किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने बाल यौन शोषण की रोकथाम के लिए 18 नवंबर को विश्व दिवस के रूप में नामित किया है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 18 नवंबर को बाल शोषण की रोकथाम के लिए विश्व दिवस के रूप में मनाने के लिए नामित किया है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में टॉफ़ी कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो हरियाणा राज्य सरकार ने ये टॉफ़ी कार्यक्रम की शुरुआत की है। फोर्ब्स की 20 एशियाई महिला उद्यमियों की सूची में कितनी भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया है? तो फोर्ब्स की 20 एशियाई महिला उद्यमियों की सूची में तीन महिलाएं भारत की शामिल हुई हैं। शुभम मंडल सेल कंपनी की चेयरपर्सन, नमिता थापर एम के फार्मा की और गजल एगल होना सकर कंज्यूमर की चेयरपर्सन। तो ये तीन महिलाओं को नामित किया गया है। फोर्ब्स की विश्व स्तर की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग 2022 में भारत की कौन सी कंपनी शामिल है? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड नियोक्ता रैंकिंग 2022 में सर्वश्रेष्ठ कंपनी के रूप में शामिल है। अमेरिका में बेली के एशफोर्ड मेडल से सम्मानित पहले भारतीय वैज्ञानिक कौन बने हैं? तो अमेरिका में बेली के एशफोर्ड मेडल से सम्मानित पहले भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर सुभाष बाबू बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय कन्नड़ रत्न पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो यदुवीर कृष्ण दत्त चामराजा वाडियार को कन्नड़ रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। किस राज्य सरकार के द्वारा सेलिब्रेटिंग डायबिटीज़ का लोगो लॉन्च किया गया है? तो गोवा राज्य के द्वारा सेलिब्रेटिंग डायबिटीज़ का लोगो लॉन्च किया गया है। किस राज्य में तिरपनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया जाएगा? तो गोवा में तिरपनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया जाएगा। भारत ने किस देश के साथ मिलकर युवा शोधकर्ता सप्ताह 2022 का उद्घाटन किया है? तो जर्मनी के साथ में मिलकर भारत ने युवा शोधकर्ता सप्ताह 2022 का आयोजन किया है। विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ऋतुराज अवस्थी विधि आयोग के अध्यक्ष बने हैं। स्केचर्स इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो कृति सेनन को स्केचर्स इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। मोबाइल वैश्विक संगठन global system mobile communication association के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो गोपाल विट्ठल मोबाइल वैश्विक संगठन global system mobile communication association के उपाध्यक्ष बने हैं। किसे फिक्की के अगले अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? तो सुभ्रकांत पांडा को फिक्की के अगले अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। किस कंपनी ने हाल ही में बाढ़ पूर्वानुमान लगाने के लिए फ्लड हब नामक मंच लॉन्च किया है? तो गूगल ने बाढ़ का पूर्वानुमान लगाने के लिए फ्लड हब नामक मंच लॉन्च किया है। भारत किस देश में आयोजित मालाबार नौसेना अभ्यास 2022 का भाग हिस्सा लेगा? किस देश में? तो जापान में मालाबार नौसेना अभ्यास 2022 में भारत हिस्सा लेगा। किसके द्वारा नर्सिंग पेशेवरों को national Florence Nightingale award N F N A 2021 से प्रदान किया जाएगा? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा नर्सिंग पेशेवरों को ये अवार्ड प्रदान किया जाएगा। किस शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी लगाई जाएगी? तो उज्जैन शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी लगाई जाएगी। भारत सरकार ने जम्मू और कश्मीर के सरकारी अस्पतालों को D N B post graduate medical की कितनी सीटें प्रदान की हैं? तो जम्मू कश्मीर में सरकारी अस्पतालों में दो सौ पैंसठ सीटें प्रदान की गई हैं।
एक कैलेंडर वर्ष में एक हज़ार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो सूर्य कुमार यादव जी बन गए हैं। गोवा में आयोजित होने वाले तिरपनवें international film festival of India I F F I की शुरुआत किस फिल्म से होगी? तो ऑस्ट्रेलियाई फिल्म है अल्मा एंड ऑस्कर से शुरुआत होगी। B W F para badminton world championship का एकल खिताब किसने जीता है? तो प्रमोद भगत जी ने जीता है। किस संस्था के द्वारा भारतीय नौसेना की सोनार प्रणालियों के लिए परीक्षण और मूल्यांकन सुविधा का शुभारंभ किया गया है? तो डीआरडीओ के द्वारा ये सोनार प्रणालियों के लिए परीक्षण और मूल्यांकन सुविधा का शुभारंभ किया गया है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार जीता है? तो सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार केरल राज्य सरकार ने जीता है। किस राज्य में राइजिंग सन वाटर फेस्टिवल 2022 का समापन हुआ है? तो मेघालय राज्य में राइजिंग सन वाटर फेस्टिवल 2022 का समापन हुआ है। सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? तो गुयाना के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे। आईसीएआर गन्ना प्रजनन संस्थान के पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो गन्ना प्रजनन संस्थान की पहली महिला निदेशक डॉक्टर जी हेमा प्रभा बनी है। श्रीलंका भारत सोसाइटी का अध्यक्ष कौन है? तो श्रीलंका भारत सोसाइटी के अध्यक्ष के रूप में किशोर रेड्डी जी को चुना गया है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो मोहम्मद तैयब इकराम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन बना है? तो किशोर के बसा राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने वंदे भारत पहल की शुरुआत की है? तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी ने वंदे भारत पहल की शुरुआत की है। किस भारतीय कंपनी ने हाल ही में चौबीसवें विश्व संचार पुरस्कारों में क्लाउड नेटिव अवार्ड जीता है? तो रिलायंस जियो ने क्लाउड नेटिव अवार्ड जीता है। किस टीम ने हिमाचल प्रदेश को हराकर Syed Mushtaq Ali trophy tournament trophy जीती है? तो मुंबई ने हिमाचल को हराकर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती है। किस केंद्रीय मंत्री ने fit India freedom run 3.0 का शुभारंभ किया है? तो अनुराग ठाकुर जी ने फिट इंडिया फ्रीडम रन का शुभारंभ किया है। कौन सा राज्य 2020-21 परफॉर्मिंग ग्रेड इंडेक्स में शीर्ष स्थान पर रहा? तो केरल राज्य शीर्ष स्थान पर रहा। किस देश ने अपना पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने के लिए अमेरिका के साथ साझेदारी की है? तो पोलैंड ने अमेरिका के साथ साझेदारी की है। किसे कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो अनिल अग्रवाल को कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। अक्टूबर महीने में ICC player of the month पुरुष कौन बने हैं? तो विराट कोहली भारत से अक्टूबर महीने में ICC player of the month पुरुष बने हैं। प्रमोद भगत मनीषा रामदास ने टोक्यो में B W F para badminton world championship में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। कोरियाई ओपन टेनिस में पुरुष ओपन एकल खिताब किसने जीता है? तो योशिहिते निशियोका ने पुरुष ओपन एकल खिताब जीता है।
अक्टूबर महीने में ICC player of the month महिला कौन बनी है? तो अक्टूबर महीने में ICC player of the month महिला निशा रसीददार पाकिस्तान से बनी है। यूआईडीएआई ने हाल ही में यूजर्स के बेहतर अनुभव के लिए कौन सा चैट बॉक्स लॉन्च किया है? तो यूआईडीएआई ने यूजर्स के बेहतर अनुभव के लिए आधार मित्र चैट बॉक्स लॉन्च किया है। अंकटाड ने भारत का आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो अंकटाड ने भारत का आर्थिक वृद्धि दर पाँच दशमलव सात प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। किस केंद्रीय मंत्री ने मध्य प्रदेश के जबलपुर में चार हज़ार चौवन करोड़ रुपए की आठ अंतर आठ राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया है? तो केंद्रीय सड़क और परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी जी ने परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। किस राज्य में आईएएफ और आरएसएएफ के बीच में वार्षिक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण शुरू हुआ है? तो आईएएफ और आरएसएएफ के बीच में वार्षिक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण पश्चिम बंगाल राज्य में शुरू हुआ है। तो दोस्तों ये थे 100 प्लस क्वेश्चंस, लास्ट छः महीने का करंट अफेयर्स रिवीजन के साथ नए क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पर मिले हैं। वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर करिए, अपने स्टेटस, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जहाँ पर भी आप शेयर कर सकते हैं करिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को जोड़िए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखें, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।